सो हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आज की वीडियो में हम जिस मूवी के बारे में बात करने वाले हैं, उसने ओटीटी पर तहलका मचा रखा है। एक लव स्टोरी को वर्ल्ड वार टू की कहानी से जोड़ना कोई आसान बात नहीं है। मूवी का नाम है Bawaal. तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। ये कहानी है लखनऊ में रहने वाले अजय दीक्षित उर्फ अज्जू भैया की। वैसे तो अज्जू भैया एक नॉर्मल से हिस्ट्री टीचर है, बाकी इन्होंने अपने जीवन में कुछ भी हासिल नहीं किया है और यही कारण है कि आज इसी शर्मिंदगी से बचने के लिए उन्होंने अपने जानने पहचानने वाले लोगों को झूठ बोल रखा है कि परिस्थितियों के कारण पीछे रह गए, वरना तो वो साइंटिस्ट, कलेक्टर, अफसर कुछ भी बन सकते थे और तो और वो क्रिकेटर भी बन सकते थे, लेकिन नहीं बन पाए क्योंकि उन्हें टीचर बनकर बच्चों का भविष्य जो बनाना था। मगर उनके परिवार और दोस्तों को छोड़ दिया जाए तो कोई भी ये नहीं जानता कि अज्जू भैया की ये पूरी इमेज एक छलावा है। अज्जू भैया लोगों के सामने जो दिखाते हैं उसमें बिल्कुल भी सच्चाई नहीं है। यहाँ तक कि वो हिस्ट्री टीचर भी जुगाड़ लगाकर बने थे, जहाँ पर बच्चों से ड्रीम इलेवन की टीम बनवाना, उन्हें एक्स्ट्रा मार्क्स देकर पास करना, इसी तरह अज्जू भैया की लाइफ चल रही थी। अज्जू भैया ने करीब नौ महीने पहले निशा नाम की एक लड़की से शादी की थी, लेकिन वो उसे कभी भी पसंद नहीं करते थे। वैसे अज्जू भैया ने अपनी हीरो वाली इमेज बरकरार रखने के लिए निशा से शादी की थी, क्योंकि निशा एक पढ़ी लिखी, वेल एजुकेटेड और फर्राटेदार इंग्लिश बोलने वाली लड़की थी। शादी से पहले निशा ने अजय को बताया था कि उसे मिर्गी के दौरे पड़ते हैं, लेकिन दस सालों से नहीं पड़े हैं। तो अज्जू भैया को लगा कि जब दस सालों से नहीं आए हैं तो आगे भी नहीं आएंगे, और उस वक्त उन्होंने इस बात को लाइटली लेते हुए कहा कि हम भी बचपन में माटी खाया करते थे पर बीस सालों से नहीं खाए हैं, और फिर दोनों शादी के लिए मान जाते हैं। तो यहाँ तक तो अज्जू भैया की लाइफ सेट थी और सब कुछ अज्जू भैया की प्लानिंग के हिसाब से ही चल रहा था। लेकिन उनकी लाइफ का पहला भूचाल तो तब आया जब शादी की भाग दौड़ में निशा दवाइयां लेना भूल जाती है और शादी की पहली रात यानी सुहागरात मनाने से ठीक पहले निशा को मिर्गी के दौरे पड़ जाते हैं। और जब अज्जू भैया अपनी होने वाली को ऐसी हालत में देखते हैं तो उसके सारे सपने टूटे हुए कांच की तरह बिखर जाते हैं। वो जल्दी से उस रूम के सारे पर्दे बंद कर देते हैं ताकि और कोई भी निशा को इस हालत में ना देख पाए। तो अब इस पल से अज्जू भैया निशा से दूरी बना लेते हैं और उस दिन से लेकर आज तक ना ही उन्होंने निशा के साथ अच्छे से बात की है और ना ही उसके साथ कहीं बाहर जाते हैं, क्योंकि अज्जू भैया को डर था कि कहीं पब्लिक प्लेस में निशा को दौरे पड़ गए तो उसकी बनी बनाई इमेज चूर चूर हो जाएगी। लेकिन पानी अब सर के ऊपर निकल चुका है और अज्जू भैया के इस बिहेवियर से घर के सारे लोग परेशान थे, इसलिए निशा इस बारे में अज्जू से बात करती है और बातों ही बातों में दोनों के बीच झगड़ा हो जाता है। इसी झगड़े के बीच अज्जू भैया निशा को डिफेक्टिव पीस बोल देते हैं, जिस पर निशा उसे एक थप्पड़ मार देती है। अज्जू भैया को गुस्सा तो बहुत आता है पर वो उसे कंट्रोल करके वहां से निकल जाते हैं। घर से निकलने के बाद वो सीधा स्कूल जाते हैं, जहां अज्जू भैया की लाइफ का दूसरा भूचाल आता है। कहते हैं ना, गुस्सा इंसान का सबसे बड़ा दुश्मन होता है। इसी गुस्से की वजह से वो एक बच्चे को थप्पड़ मार देती हैं जब वो एक प्रश्न पूछता है जिसका जवाब उनके पास नहीं था। और जब बाद में अज्जू भैया को पता चलता है कि जिस बच्चे को उन्होंने थप्पड़ मारा था वो बच्चा विधायक विश्वास रघुवंशी का बेटा है, तो अज्जू भैया की पूरी हेकड़ी ही निकल जाती है। तो अब अगले दिन विधायक जी स्कूल आते हैं और क्योंकि छात्र पर हाथ उठाना कानूनी जुर्म है, वो प्रिंसिपल पर दबाव बनाते हुए कहते हैं कि आप एक दस लोगों की कमेटी बनाकर इस मामले की निष्पक्ष जांच करवाएं।
और जब तक जांच पूरी ना हो अज्जू भैया को सस्पेंड किया जाए। इतना कहकर विधायक जी वहां से चले जाते हैं। और जब अज्जू भैया प्रिंसिपल रूम से बाहर निकलते हैं तो उन्हें बड़ी शर्मिंदगी के साथ बच्चों के बीच से होकर निकलना पड़ता है। अब क्योंकि ये खबर पूरे लखनऊ शहर में फैल चुकी थी, इसके बावजूद अज्जू भैया को अपनी नौकरी खोने का डर नहीं था, बल्कि उनका मानना था कि उन्हें तो नौकरी कहीं भी मिल जाएगी, लेकिन अगर वो इस तरह सस्पेंड हो गए तो उनकी बनी बनाई इज्जत माटी में मिल जाएगी। तो इसलिए अज्जू भैया अपनी इमेज बरकरार रखने के लिए एक प्लान बनाते हैं, मास्टर प्लान, जिसके लिए अगले दिन अज्जू भैया प्रिंसिपल के ऑफिस जाते हैं और उनसे कहते हैं कि मेरी एक छोटी सी गलती की सजा बच्चों को नहीं मिलनी चाहिए। भले ही आपने मुझे सस्पेंड कर दिया हो, पर आप मुझे बच्चों को पढ़ाने से नहीं रोक सकते, क्योंकि एग्जाम सर पर है और इस महीने हम बच्चों को world war 2 पढ़ाने वाले थे, लेकिन पता नहीं था कि हम सस्पेंड हो जाएंगे, जिसका हमारे बच्चों पर बहुत बुरा प्रभाव पड़ा है। लेकिन अब हम इस नेगेटिव को पॉजिटिव बनाएंगे और अपने पैसे से यूरोप जाकर world war 2 की लाइव लोकेशन से उन्हें world war 2 पढ़ाएंगे। दरअसल अज्जू भैया लोगों को अपना डेडिकेशन दिखाना चाहते थे कि वो अपने स्टूडेंट्स को लेकर कितने डेडिकेटेड टीचर हैं, जिससे भले ही वो सस्पेंड हो जाएं लेकिन लोग उनकी इस मेहनत को जरूर याद रखेंगे। लेकिन इस प्लान में सबसे बड़ी समस्या ये थी कि अज्जू भैया के पास यूरोप जाने के पैसे ही नहीं थे और अकेले जाते तो पापा भी पैसे नहीं देते, इसलिए मजबूरन अज्जू भैया को हनीमून के नाम पर पापा से पैसे लेने पड़ते हैं। और क्योंकि पापा को लगता है कि अज्जू भैया अपना रिश्ता सुधारना चाहते हैं, वो भी पैसे दे देते हैं। वहीं जब हनीमून की बात निशा को पता चलती है तो वो बहुत ज्यादा खुश होती है, इसलिए जब अज्जू घर आता है तो वो उसके पास जाकर अपनी एक्साइटमेंट जाहिर करती है। लेकिन अज्जू भैया ठहरे सेल्फिश आदमी, वो उससे कहते हैं कि तुम्हें ज्यादा खुश होने की जरूरत नहीं है, ये सब मैं अपनी इमेज सुधारने के लिए कर रहा हूँ, तो तुम चुपचाप एयरपोर्ट से अपने घर लौट जाना और जब मैं वापस आऊंगा तो तुम्हें बुला लूंगा, जिससे सबको यही लगेगा कि हम दोनों साथ गए थे और साथ ही वापस आए हैं। ये बात सुनकर निशा को दुख तो बहुत होता है, लेकिन अब वो डिसाइड करती है कि वो और अज्जू भैया की मनमानी बर्दाश्त नहीं करेगी और उसे जो मौका मिला है यूरोप घूमने का तो वो जाएगी। और अगर अज्जू भैया ने उसे रोकने की कोशिश की तो वो सबको बता देगी कि अज्जू भैया हनीमून पर नहीं बल्कि अपने मतलब से जा रहे हैं। और फिर ये दोनों यूरोप के लिए निकल जाते हैं। वेल, इस मूवी में एक फन पार्ट भी होता है जो अज्जू भैया और एक गुजराती भाव के बीच देखने को मिलता है, जब एयरपोर्ट पर दोनों के बैग एक्सचेंज हो जाते हैं। तो आगे ये दोनों होटल पहुंचते हैं जहां अज्जू भैया लाइव आकर अपना फर्स्ट इंट्रोडक्शन देते हैं और बताते हैं कि बच्चों आपके टीचर यूरोप पहुंच चुके हैं और ये रहा हमारा होटल जो ठीक एफिल टावर के सामने है, जिसे देखकर बच्चे भी बहुत ज्यादा खुश हो जाते हैं। तो आज का दिन रेस्ट करने के बाद अगले दिन ये दोनों निकल जाते हैं अलग-अलग यूरोप को एक्सप्लोर करने, जहां निशा तो बहुत अच्छा टाइम स्पेंड करती है, घूमती है, शॉपिंग करती है और भी बहुत कुछ करती है। लेकिन अज्जू भैया से पहले ही एक टैक्सी वाले ने इतनी ज्यादा पैसे ले लिए थे कि उसके पास कहीं और जाने के लिए पैसे ही नहीं बचे थे, यहाँ तक कि उनके पास खाने पीने के लिए भी पैसे नहीं थे। तो अब पूरा दिन बिना खाए पिए गुजारने के बाद अज्जू भैया होटल वापस आते हैं और निशा को बताते हैं कि आज का दिन उनका कितना बुरा गया। वहीं निशा उसे बताती है कि मेरा दिन तो बहुत बढ़िया गया, मैंने एफिल टावर देखा, शॉपिंग की और भी बहुत कुछ किया। तो अब ये सारी बातें सुनकर अज्जू भैया अपना सेल्फिश दिमाग लगाते हैं और निशा से रिक्वेस्ट करते हैं कि कल वो उसके साथ ही चले और बच्चों को पढ़ाने में उसकी मदद करे। जिसके बाद ये दोनों अगले दिन पहुंच जाते हैं world war 2 की पहली लोकेशन पर, जहां पर निशा ही है जो अज्जू भैया को world war 2 के बारे में बताती है और फिर वही चीज वर्ड टू वर्ड अज्जू भैया लाइव आकर बच्चों को पढ़ाते हैं, जिससे बच्चों को भी पढ़ाई में काफी ज्यादा इंटरेस्ट आ रहा था।
तो अब इसी तरह वो दोनों यूरोप के कोने कोने में जाकर वर्ल्ड वॉर टू की कहानी को एक्सप्लोर करते और वही चीज अज्जू भैया वीडियो के थ्रू अपने बच्चों को पढ़ाते। वहीं दूसरी तरफ हम देखते हैं कि अज्जू की माँ जिसे सफाई के दौरान निशा की अलमारी में एक एनवलप मिलता है जिसमें निशा ने डाइवोर्स के पेपर रखे हुए थे। दरअसल निशा अज्जू के बर्ताव से बहुत ज्यादा परेशान हो चुकी थी और उसे कोई उम्मीद भी नहीं थी, इसलिए उसने फैसला किया कि अब वो अज्जू के साथ नहीं रहेगी और डाइवोर्स ले लेगी। लेकिन उसी वक्त अज्जू का सस्पेंड होना और हनीमून के लिए यूरोप जाना, निशा को लगा कि शायद उनके रिश्ते में अब भी कुछ हो सकता है। तो अब इन पेपर्स को लेकर दोनों फैमिलीज आपस में मिलती हैं और डिसाइड करती हैं कि जब वो लोग ट्रिप से वापस आएंगे तब हम उनसे पूछ लेंगे कि वो दोनों साथ रहना चाहते हैं या नहीं। बीच ट्रिप में उन्हें परेशान करना ठीक नहीं होगा। जिसके बाद ये दोनों नॉर्मंडी से होते हुए ओमाहा बीच जाते हैं, जहां पर निशा वर्ल्ड वॉर टू की कहानी एक ऑडियो पॉडकास्ट में सुन रही होती है। वो कहानी इतनी ज्यादा दर्दनाक थी कि उसे सुनते सुनते उसकी आंखों से आंसू आ जाते हैं। निशा वो पॉडकास्ट अज्जू भैया को सुनाती है जिसमें बताया गया है कि 6 जून 1944 की सुबह साढ़े छह बजे एलिट फोर्स की पहली टुकड़ी निकली थी, जहां पर 12,000 जर्मन सोल्जर्स उनका इंतजार कर रहे थे। वहीं 300 मीटर तक का खुला हुआ बीच जहां छुपने की कोई भी जगह नहीं थी, इसलिए पहले ही घंटे में करीब 90% सोल्जर्स मारे जा चुके थे। इस पूरी कहानी में अज्जू भैया खुद को इमेजिन कर रहे थे, जिसे सुनने के बाद वो खुद भी इमोशनल हो जाते हैं। इसके बाद ये दोनों वर्ल्ड वॉर टू की दूसरी लोकेशन पर जाते हैं जो एम्स्टर्डम में थी, जहां वो एन फ्रैंक के घर जाते हैं जिसे 13 साल की उम्र में जर्मन सोल्जर्स ने मार दिया था। एन फ्रैंक एक लेखिका थी और मरने से पहले उन्होंने एक डायरी लिखी थी जिसमें लिखा था कि कैसे उन्हें 3 दिनों तक खुद को छुपाना पड़ा था, वो भी बिना खाने पीने की चीजों के, क्योंकि अगर वो बाहर जाती तो उन्हें जर्मन सोल्जर्स मार देते। उस डायरी से हमें ये पता चलता है कि एन फ्रैंक कितनी मुश्किल हालातों से गुजरी थी, लेकिन फिर भी वो खुश थी। एन फ्रैंक की कहानी से अज्जू भैया को एहसास होता है कि हम छोटी-छोटी सी बातों को लेकर कंप्लेन करते रहते हैं और जिंदगी को जीना ही भूल गए हैं। जिसके बाद वो निशा से पूछता है कि अगर तुम्हें पता हो कि आज तुम्हारा आखिरी दिन है तो तुम क्या करोगी। निशा उसे कहती है कि अगर आज मेरा आखिरी दिन है तो मैं एक रेड गाउन पहनकर बहुत सारा डांस करना चाहती हूँ और बहुत सारी बियर पीना चाहती हूँ। जिसके बाद ये दोनों अपना आखिरी दिन मानकर साथ में क्वालिटी टाइम स्पेंड करते हैं, जिसमें ये लोग बियर पीते हैं, डांस करते हैं और भी बहुत कुछ करते हैं। लेकिन जैसे ही हमें लगता है कि दोनों करीब आ रहे हैं तभी अज्जू भैया को मुरारी का कॉल आता है। वो अज्जू भैया से कहता है कि यहाँ एक मैटर सॉल्व नहीं हो रहा है और आपने दूसरा बवाल खड़ा कर दिया। दरअसल निशा ने वो वीडियो अपलोड कर दिया जिसमें दोनों एक साथ डांस कर रहे थे, जिसका मुद्दा बनाकर विधायक जी ने पूरे लखनऊ में ये न्यूज फैलवा दी कि अज्जू भैया पढ़ाने नहीं बल्कि मजे करने गए हैं। जिसके बाद अज्जू भैया गुस्से में निशा के पास जाते हैं और उससे पूछते हैं कि तुमने किससे पूछकर वो वीडियो अपलोड किया, इधर मैं इतनी मेहनत कर रहा हूँ अपनी इमेज को बचाने के लिए और तुम वीडियो डालकर उसे बर्बाद कर रही हो। जिस पर भाभी जी उससे कहती हैं कि ये हमारा पहला वीडियो था, मुझे पहली बार तुम्हारे साथ थोड़ा अच्छा वक्त मिला था और ये खुशी मैं सबके साथ शेयर करना चाहती थी, सबको बताना चाहती थी कि हमारी लाइफ भी नॉर्मल है। लेकिन एक बार फिर अज्जू भैया भाभी को उनके दौरे को लेकर अनाप शनाप बोल देते हैं, जिससे हमेशा की तरह एक बार फिर भाभी को हर्ट हो जाता है।
मूवी के अगले सीन में अज्जू भैया एक म्यूज़ियम में जाते हैं, जहाँ पर हमें उन लोगों का सामान देखने को मिलता है, जिन्हें नाजी सोल्जर्स अपनी पूरी ज़िंदगी समेटने के लिए बस एक छोटा सा बैग देते थे और कहते थे कि जो भी सामान लेना है सिर्फ़ एक बैग में ले लो और यहाँ से चले जाओ। और जब अज्जू भैया खुद को उस परिस्थिति में रखकर देखते हैं तो पहले तो वो अपना ज़रूरत का सामान बैग में रखते हैं, लेकिन फिर वो सामान को निकाल कर अपने पेरेंट्स और निशा की तस्वीर बैग में डालते हैं, क्योंकि म्यूज़ियम में जितना भी सामान लोगों का रखा था, उनमें से ज़्यादातर सामान उनकी फैमिलीज़ की यादों से जुड़ा हुआ था, जिससे अज्जू भैया को रियलाइज़ होता है कि उनकी फैमिली और निशा का उनकी लाइफ में कितना इंपॉर्टेंस है। उसके साथ बिताया हुआ हर पल उसकी ज़िंदगी का एक अहम हिस्सा बन गया है। जिसके बाद अज्जू भैया फ़ौरन निशा के पास जाते हैं और उससे कहते हैं कि मैं पिछले दस महीनों में भी ये नहीं समझ पाया कि तुम मेरे लायक हो या नहीं, पर मैं इन दस दिनों में समझ गया हूँ कि तुम हमेशा से परफेक्ट थी, बल्कि मैं ही तुम्हारे लायक नहीं था। वो उससे ये भी कहता है कि तुम इस ट्रिप को अधूरा छोड़कर मत जाओ तो मुझे सिर्फ़ तीन दिन दे दो और उसके बाद जो भी तुम्हारा फैसला होगा मैं मान लूँगा। जिसके बाद अगले दिन ये दोनों ऑस्विट जाते हैं, जहाँ पर दुनिया का सबसे बड़ा जर्मन सोल्जर्स का कॉन्सेंट्रेशन कैंप था, जहाँ पर वर्ल्ड वॉर टू के टाइम पर करीब तेरह लाख से ज़्यादा लोगों को बंदी बनाकर रखा गया था, जिनमें से ढाई लाख बंदी तो सिर्फ़ बच्चे ही थे, जिन्हें यहाँ पर जानवरों की तरह रखा जाता और खाना भी उन्हें उतना ही दिया जाता जितने में ये लोग ज़िंदा रह सकें, और रोज आधा लीटर पानी। यहाँ पर बोलने की सजा मौत, कुछ ना करने की सजा मौत। नाजी लोग उनकी छोटी छोटी सी गलती पर भी उन्हें मौत की सजा सुना दिया करते थे और इसी तरह उन्होंने तेरह लाख में से करीब ग्यारह लाख लोगों को मौत के घाट उतार दिया था, जिसके बाद वो दोनों यहाँ से होते हुए एक इवेंट में जाते हैं जहाँ पर वर्ल्ड वॉर टू के टाइम को सर्वाइव करने वाला एक आदमी अपनी लाइफ की स्टोरी शेयर करने वाला था। वो आदमी कहता है कि मेरी कम उम्र में शादी हो गई थी और मैंने अपनी मैरिड लाइफ में कभी भी अपनी पत्नी को वो खुशी नहीं दी जो एक पत्नी को हस्बैंड से मिलनी चाहिए। और फिर ये वॉर चालू हो गई और हमें यहाँ लाया गया। यहाँ पर हमें मिलने के लिए हर रोज सिर्फ़ एक घंटा दिया जाता और वो एक घंटा काफ़ी था मुझे अगले तेईस घंटे सर्वाइव करने के लिए। लेकिन एक दिन वो मुझसे मिलने नहीं आई और मुझे पता था कि वो नहीं आएगी। मैंने अपने रिश्ते को समझने में इतना समय लगा दिया कि जब मैं उसके साथ होना चाहता था तब वो मुझे छोड़ के इस दुनिया से चली गई। अज्जू भैया उस आदमी की बातें सुनकर बहुत इमोशनल हो जाते हैं और सोचते हैं कि अगर वो सस्पेंड ना हुए होते तो शायद वो भी अपने रिश्ते को समझने में देरी कर देते। वेल, अगले दिन ये दोनों एक गैस चेंबर में जाते हैं जहाँ पर जर्मन सोल्जर्स हर रोज हज़ारों लोगों को नहलाने के बहाने उस चैम्बर में लाते और फिर उन्हें पेस्टिसाइड डालकर मार दिया करते थे। इस चैम्बर की घटना इतनी दर्दनाक थी जिसे सोचकर ही निशा बहुत नर्वस हो जाती है और उसे दौरे पड़ जाते हैं। यहाँ पर हमें देखने को मिलता है कि अज्जू भैया ने हम निशा भाभी को दिल से एक्सेप्ट कर लिया है, इसलिए वो उसके पास जाते हैं और उसे संभालते हैं। वेल, वहीं दूसरी तरफ़ विधायक जी बहुत खिसियाए हुए होते हैं बच्चों के बीच अज्जू भैया की बढ़ती पॉपुलैरिटी को लेकर, इसलिए वो ये चेक करने के लिए कि अज्जू भैया ने जो पढ़ाया है वो बच्चों को कितना समझ में आया, वो स्कूल जाकर उनका एक सरप्राइज़ टेस्ट लेते हैं। और यहाँ पर अज्जू और निशा की ट्रिप खत्म हो जाती है और दोनों वापस इंडिया आ जाते हैं, जहाँ पर हम देखते हैं कि अज्जू भैया पूरी तरह से बदल गए हैं, क्योंकि अब उन्हें अपनी इमेज की जरा से भी चिंता नहीं है। तो अब अगले दिन अज्जू भैया स्कूल पहुँचते हैं, जहाँ पर पहले तो वो विधायक जी से माफ़ी मांगते हैं और कन्फेस करते हैं कि कभी भी हमने बच्चों को मन लगाकर नहीं पढ़ाया, लेकिन पिछले पंद्रह दिनों में हमने बच्चों को पूरे मन से पढ़ाया है।
लेकिन ये पंद्रह दिन हमारे पुराने पाप तो नहीं धो सकते, इसलिए हम इस नौकरी से इस्तीफा दे रहे हैं। और इतना कहकर अज्जू भैया वहाँ से जाने लगते हैं। लेकिन तभी विधायक जी हमें सरप्राइज़ करते हैं जब वो कहते हैं कि मैं ये तो नहीं चाहता कि स्कूल में कोई खराब टीचर रहे, पर मैं ये भी नहीं चाहता कि कोई अच्छा टीचर स्कूल से जाए। वेल ऐसा उन्होंने इसलिए कहा क्योंकि उन्होंने जो बच्चों का सरप्राइज़ टेस्ट लिया था उसमें हर एक बच्चा अच्छे मार्क्स से पास हुआ था। और फिर हम देखते हैं कि पंद्रह दिन पहले अज्जू भैया जिस शर्मिंदगी के साथ बच्चों के बीच से निकले थे, आज उतने ही प्राउड के साथ बच्चों के बीच खड़े होते हैं। और इसी के साथ ही मूवी यहीं पर खत्म हो जाती है। तो दोस्तों, मैं आपसे दिल से अपील कर रहा हूँ, अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें हमें ग्रो करने के लिए। मिलते हैं आपसे एक और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।